हेलो, नमस्ते दोस्तों, Anirudh Academy में आपका स्वागत है। आज हम दोस्तों प्रविशेषण के बारे में पढ़ेंगे। प्रविशेषण विशेषण का पर मतलब कि विशेषता की भी विशेषता को बताने वाला, किसी की विशेषता की भी विशेषता बताने वाले जो शब्द होते हैं वो आपके प्रविशेषण शब्द होते हैं। किसी विशेषता की भी विशेषता बताने वाले शब्द प्रविशेषण शब्द कहलाते हैं। अब ये कैसे होते हैं, किसी की भी विशेषता की विशेषता वो कैसे बताई जाएगी। अब आपको कहा जाए कि एक शब्द है, यह लड़की सुंदर है। अगर आपको कहा जाए कि यह लड़की बहुत सुंदर है, अब इन दोनों में क्या अंतर है? इसमें क्या यह लड़की सुंदर है, दूसरे में क्या है, यह लड़की बहुत सुंदर है। अगर कहा जाए कि यह लड़की सुंदर है, इसमें एक विशेषण हो जाएगा और एक विशेष्य हो जाएगा। लेकिन कहा जाए कि लड़की बहुत सुंदर है, इसमें प्रविशेषण कौन होगा? जो शब्द विशेषता की भी विशेषता बता रहा है। लड़की की विशेषता क्या होगी? सुंदरता। और इसकी भी विशेषता क्या होगी? ये बहुत। तो ये बहुत क्या हुआ? ये प्रविशेषण हो जाएगा। अब आपको ऐसे ही आपसे कहा जाए यह लड़का बहुत तेज है, लेकिन इस चीज़ को दूसरे तरीके से कहा जाए यह लड़का बहुत तेज है। अब लड़के की विशेषता क्या है? तेज। लेकिन इसकी विशेषता की भी विशेषता क्या है? ये बहुत। अब क्या हुआ? यह लड़का बहुत तेज है और ये बहुत क्या हुआ? ये आपका प्रविशेषण हो जाएगा। तो जो शब्द विशेषता की भी विशेषता बताए वो शब्द हमारे प्रविशेषण कहलाते हैं। जब हमने विशेषण पढ़ा तो हमने क्या पढ़ा? विशेषण क्या होता है? जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उनको हम विशेषण बोलते हैं, और जिनकी विशेषता बताई जाती है उनको विशेष्य बोलते हैं। ये हमने पढ़ा था। फिर हमने विशेषण के बारे में पढ़ा। हमारा जो विशेषण है उसके चार भाग हैं, एक सार्वनामिक विशेषण, एक संख्यावाचक विशेषण, एक गुणवाचक और चौथा है प्रमाणबोधक विशेषण। जो दोस्तों इन सबसे अलग क्या होगा? एक प्रविशेषण होगा। प्रविशेषण क्या होगा? जो विशेषता की भी विशेषता बताने वाले होंगे, जैसे यह लड़की बहुत सुंदर है, बहुत शब्द इसमें प्रविशेषण हो गया। दोस्तों हमने हिंदी व्याकरण की एक सीरीज को स्टार्ट किया था, उसमें हमने संज्ञा पढ़ ली है, सर्वनाम पढ़ लिया है, क्रिया पढ़ ली है और उसके भेद को पढ़ लिया है, और विशेषण और उसके भेद, विशेष और प्रविशेषण भी पढ़ लिया है। यदि आपने पहले की वीडियो नहीं देखे हैं तो मैंने प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।